दोस्तों, अगर आप लोग अपने Phonepe से किसी गलत नंबर में पैसा भेज दिए हैं, किसी गलत बैंक अकाउंट में आप लोग पैसा भेज दिए हैं, आप लोग जिसको पैसा भेजना चाहते थे पैसा उसको नहीं भेज करके आप लोग जो है किसी गलत नंबर में पैसा भेज दिए हैं, किसी गलत बैंक अकाउंट में आप लोग पैसा भेज दिए हैं, तो मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग जो है अपने Phonepe से गलत नंबर में पैसा भेज दिए हैं तो उस पैसा को अपने बैंक अकाउंट में दोबारा कैसे वापस ले सकते हैं, उस पैसा को अपने बैंक अकाउंट में कैसे आप लोग जो है रिटर्न ला सकते हैं, कैसे आप लोगों का पैसा रिफंड होगा, मैं आप लोगों को बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप नहीं करना है और जैसा जैसा मैं आप लोगों को बताने वाला हूं सेम टू सेम आप लोगों को उसी तरह से अपने मोबाइल में ट्रिक को फॉलो करना है, ठीक है। तब जा कर के आप लोगों का पैसा जो है आप लोगों के बैंक अकाउंट में वापस आ जाएगा, आप लोगों का पैसा रिफंड कर दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, हम लोग बिना टाइम गए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, ताकि आप लोगों को हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप लोगों को सबसे पहले अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र सभी के मोबाइल में दिया होता है, तो आप लोगों को अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को सर्च वाले में क्लिक कर देना है और यहाँ पे सर्च करना है N P C I dot O R G dot in, ये वाला साइट आप लोगों को सर्च करना है अपने क्रोम ब्राउज़र में। उसके बाद पहला वाला साइड में क्लिक कर देना है। इसमें जैसे ही आप लोग पहला वाला साइड में क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आप लोगों के सामने खुल के आ जाएगा। आप लोगों को यहाँ जो है ऊपर थ्री डॉट में क्लिक करना है और डेस्कटॉप साइड में क्रोम ब्राउज़र को खोल लेना है। डेस्कटॉप साइड में जैसे ही आप लोग क्रोम ब्राउज़र को खोलेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आप लोगों के सामने खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों, आप लोगों को यहाँ पे मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। आप लोगों को यहाँ पे ऊपर का साइड में देखने को मिल जाएगा गेट इन टच। आप लोगों को गेट इन टच में क्लिक कर देना है। गेट इन टच में क्लिक करने के बाद यूपीआई कंप्लेन में क्लिक कर देना है। यूपीआई कंप्लेन में आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आप लोगों को ट्रांजैक्शन में क्लिक करना है प्लस वाले में। तो यहाँ पे आप लोगों को कुछ जो है बेसिक डिटेल भरने के लिए बोलेगा, तो आप लोगों को यहाँ पे डिटेल फिल करना है। मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आप लोग किस तरह से ये डिटेल फिल कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप लोगों को दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आप लोग जो है किसी गलत व्यक्ति को पैसा भेज दिए हैं, कि कोई गलत फ्रेंड वगैरह को पैसा भेज दिए हैं, तो आप लोगों को पर्सन टू पर्सन सेलेक्ट करना है यहाँ पे। और अगर आप लोग जो है यहाँ पे कोई दुकान वगैरह में गलत दुकान में पे कर दिए हैं, गलत मर्चेंट में पे कर दिए हैं, तो आप लोगों को पर्सन टू मर्चेंट में क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे पर्सन टू पर्सन में क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आप लोगों को इशू में क्लिक कर देना है। इशू में क्लिक करने के बाद incorrectly transfer to another account ये वाला आप लोगों को सेलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद आप लोग चाहें तो आप लोगों का यहाँ किस टाइप का इशू है आप लोग यहाँ कमेंट में डिटेल लिख सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को यहाँ ट्रांजैक्शन आईडी डाल देना है। जैसे कि आप लोग जिस भी नंबर में गलत नंबर में पैसा भेज दिए हैं वहाँ पे जो है आप लोग जाएंगे हिस्ट्री में तो आप लोगों को ट्रांजैक्शन आईडी यहाँ पे सबसे ऊपर में मिल जाएगा। Phonepe में आप लोग हिस्ट्री में जाएंगे तो जो है ट्रांजैक्शन आईडी आप लोगों को सबसे फर्स्ट में मिल जाएगा। ये वाला कॉपी करके आप लोगों को यहाँ पे डाल देना है, ठीक है, ट्रांजैक्शन आईडी में। उसके बाद आप लोगों को यहाँ बैंक नेम में क्लिक करना है और अपना बैंक अकाउंट आप लोगों को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है दोस्तों। जो भी बैंक आप लोगों का है वो बैंक अकाउंट आप लोगों को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद VPA आप लोगों को यहाँ वर्चुअल पेमेंट एड्रेस डालना है। इसमें आप लोगों को अपना Phonepe नंबर डाल देना है और एट the rate लगा करके YBL डाल देना है। अपना जो है Phonepe नंबर और at the rate YBL आप लोगों को डाल देना है यहाँ पे। उसके बाद आप लोगों को यहाँ अमाउंट अमाउंट में आप लोगों को लिख देना है रुपीज़ और पैसा में कितना आप लोगों का जो है आप लोग पैसा भेजे हैं गलत नंबर में, वो आप लोगों को यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। उसके बाद डेट ऑफ ट्रांजैक्शन, किस डेट को आप लोग ट्रांजैक्शन किए हैं, किस डेट में आप लोग पैसा भेजे हैं, वो डेट आप लोगों को यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे ईमेल आईडी डाल देना है अपना, जो ईमेल आईडी आप लोगों के Phonepe में बैंक में लिंक है वही ईमेल आईडी आप लोग यहाँ पे डाल सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आप लोगों को ईमेल आईडी डाल देना है और यहाँ पे आप लोगों को अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, ठीक है। जो भी मोबाइल नंबर आप लोगों का है वो मोबाइल नंबर आप लोगों को यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ चूज फाइल में क्लिक करना है और अपने गैलरी से आप लोगों को स्क्रीनशॉट जो है एक यहाँ पे अटैच कर देना है। आप लोग जिस भी गलत नंबर में पेमेंट कर दिए हैं उसका स्क्रीनशॉट आप लोगों को ले लेना है और वो स्क्रीनशॉट आप लोगों को यहाँ पे डाल देना है दोस्तों। उसके बाद आप लोगों को सारा कुछ जो है सही सही फिल करने के बाद सबमिट में क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग सबमिट में क्लिक करेंगे तो आप लोगों का जो है यहाँ पे वेरीफाई होगा और एक दो दिन तीन दिन के अंदर जो है आप लोगों का पैसा आप लोगों के बैंक अकाउंट में रिटर्न आ जाएगा। आप लोग इसी तरह से जो है अपने Phonepe से गलत नंबर में पैसा भेज दिए हैं तो आप लोग उस पैसा को फिर से अपने बैंक अकाउंट में रिटर्न ला सकते हैं दोस्तों।